दोस्तों बजट है अगर आपका 20-25 जार रुपे का और लापटाप लेना चाहते हैं, एकदम दमदार जिसके अंदर हो 2GB ग्राफिक कार्ड, Windows 10, i3 का प्रोसेसर और एकदम लेटर सुसके लेटर वन टीवी की हार्ड ड्राव और चार्जिव की रहा हैं, इस वीडियो को बिल जो लापटाप लेने वाले होते हैं, 80% में से वो होते हैं, जो फर्स टाइम अपना लापटाप खरीद रहे होते हैं, क्योंकि यह बिगिनिंग रेज के मतले हैं, entry segment के लापटाप माने जाते हैं, 20-25 जार के अंदर, तो उमीदे काफी सारी हो जाते हैं, काफी multitasking लोग इस 4-5 लापटाप आपके लिए लेके आप आया हो, जिसके अंदर आपे सारे काम बिल्कुल बिंदास, बिल्कुल निश्चिन दो के कर पाएंगे, तो वीडियो को बिल्कुल end तक देखीगा, और बीच में आपको देता रहोंगा हमीशा की तरह कुछ tips, तो वीडियो को बिना वक्त गवाई हम करते हैं, स्टार्ट मेरा नाम है संदीप और चानल का नाम है, डिजिटल इंदे चानल वाई फेक्टर, सबसे पहला लैप्टाप जो मैं आपके लिए लेके आना वाला हूँ, वो है HP का 14Q, पूरा मोडल का नाम मैं आपको नीचा डिस्क्रिप्शन में दे वो करवाते हैं, तो वो भी आप इसके अंदर बड़े अराम से कर सकते हैं, HD स्क्रिण इसके आपको मिलने वाली है, 13662, 768 पिक्सल के अंदर, 4SL की इसके आपको बैटरी मिलने वाली है, तो अराम से आप 4-5 घंटे से ज़्यादा का बैक अप इसके दर ले पाएंगे, प् पी का ब्रैंड है, डेफिनिटल आपको सर्विस भी काफी अच्छी मिलने वाली है, दोस्तो दूसरे अगर मैं लाप्टाप की बात करूँ तो वो है लिनुवो का आइडिया पैट 320, ये 24,990 रुपे का मॉडल है, इसके अंदर आपको i3 6 जनिशन का प्रोसेसर मिलेगा, जो कि 2.3 GHz की फेक्वेंसी पे काम करता है, चार्ज भी की सिंदर आपको रैम मिलेगी, ये 64-bit के आर्किटेक्चर पे बनावा लाप्टाप है, मतलब जो अपरेटिंग सिस्टम में 64-bit का है, तो इसके अंदर बड़े अराम से आपको 64-bit के अंदर चलने वाली गेम से या अगर मैं बात करों तो इसके अंदर आपको रैम कर जाएंगी, 1TB के सिंदर आपको hard drive मिलेगी, 15.6 इंचीज की आपको HD screen इसके अंदर मिलने वाली है, इसके pros की अगर मैं बात करों तो इसके अंदर आपको HD screen जो 15.6 इंचीज की मिलते हैं, तो निमेरिक कीबोर्ड भी अगर चार गंट एक बैटरी बैकप मिल जाता है, तो अगर आपको बैटरी बैकप थोड़ा सा कम हो सकता है, दोस्तों अगर तीसरे laptop की बात करों जो वन आप मैं फेवरेट है, रीजन यह है, उसके अंदर 2GB का आपको ग्राफिक कार्ड मिलता है, और काफी अच्छी configuration मिलत है, Core i3 का प्रोसेसर, जो साथ में मिलता है 2GB का NVIDIA ग्राफिक कार्ड, 500GB के संदर आपको hard drive मिलती है, DVD, CD, दोनो read, write का आपको options के दर मिलेगा, 15.6 है इसके HD skins मिलेगी और lightweight है, काफी DVD writer होने के बावजूद, यह सिरफ 1.69 kg का आपको मिलता है, दोस्तों एक बात में अगर कर है, वो हो जाएगा दमदार, क्योंकि i3 का अगर processor हो, 6GB का RAM है, और उसके दर आपको 2GB का NVIDIA graphic card मिल रहा है, तो कमाल के performance आप ले सकते हैं, under 25,000 रुपिस में, even RAM बढ़वाने के बावजूद, तो यह तो एक कमाल दमाल, मैं कह सकता हूँ, configuration आपकी हो सकती है, तो अगर आप आपका budget 20-25,000 रुपिर के range में है, और आप gaming भी चाहते हैं, साथ में आप entertainment भी चाहते हैं, और आप editing वगरा भी चाहते हैं, थोड़ा बहुत, तो definitely आप इस laptop को prefer कीजेगा, Asus का laptop आपको Flipkart या Amazon दोनों में मिल जाएगा, link में नीचे दे रहा हूँ, अगर आपको थोड़ हम करते हैं, online shopping के अंदर मैंने पहले भी कहा है, आज भी मैं आपको कह रहा हूँ कि जो vendor होता है, उसकी भी आप rating जरूर देखे हैं, कई बार हम क्या होता है, कि हम laptop की rating देख लेते हैं कि काफी अच्छी है, reviews काफी अच्छे हैं, लेकिन क्या होता है, उस laptop को पहुचाने के आपके पास काफी सारे vendors होते हैं, तो उन vendors की reviews जरूर देखे हैं, कई बारी कुछ vendors ऐसे होते हैं, laptop तो अच्छा होता है, लेकिन vendor भीजने वालों की reviews बड़े खराब होते हैं, तो आपको पुराना माल नाम भेज़ दें, या फिर उसको repack कर क्यों आपके पास देज दें, जब आपका warranty time खतम हो जाते हैं, बड़ी easily इसके parts अवेलेबल हो जाते हैं, काफे सारे brands में ने दिखा है कि दिक्कत आती है, after sale के बाद parts अगर एक warranty period के बाद खतम हो जाते हैं, खासकर जो Chinese brands होते हैं, उनके तो समझ के चलिए कि आपको brands के बाद में आपको parts मिलते ही नहीं है, 2GB का इसके अंदर आपको graphic card मिलने वाला है, 15.6 इसके आपको HD, LED, bright view display आपको मिलेगा, CD, DVD दोनों का option मिलने वाला है, मतलगे CD reiterate कर सकते हैं, DVD भी reiterate कर सकते हैं, फुल साइस का आपको keyboard support मिलने वाला है, दोस्तों, फुल साइस keyboard के अंदर क्या होता है, कई वे आपको जब calculated कुछ काम कर रहे होता है, तो side में जो अलग से आपका numeric pad होता है, बड़ा काम आपका आता है, खट-खट-खट-खट-खट आपको numeric काम हो जाते हैं, तो definitely 15.6 का बड़ा display है, और साइस में numeric pad आपको full side keyboard मिल रहा है, तो definitely वा आपको edge देने वाला है, और 2GB graphic card तो definitely आपको edge देगा ही देगा, इसकंदर आपको मिलता है AMD का 7th generation का processor, जो कि 3 frequency पर काम करता है, लेकिन आप turbo boost करके इसको 3.7 GHz frequency तक run कर सकते हैं, 4GB कि सिंदर आपको RAM मिलेगी, इसको आप 16GB तक बढ़वा सकते हैं, तो आने वाले टाइम में भी आपके काफी काम आ सकता है, तो अगर 4GB तो 8GB, 12GB, 16GB तक आप आप बड़े अराम से ले जा सकते हैं, चा चार्ट के आपके लिए काफी research करके, मैं आपके लिए laptop लेके आया हूँ, चारो भी laptop काफी अच्छे हैं, लेकिन दो laptop है, जिन में 2GB ग्राफिक कार्ड मिल रहा है, एक HP का है, और एक आपका Asus का है, तो अगर आप थोड़ा gaming का शोक रखते हैं, editing का जादा शोक रखते हैं तो आप उसके लिए भी जा सकते हैं, इन दोनों laptop के अलावा बाकि चारो value for money है, जब मैं वीडियो बना रहा था दोस्तों, तो मुझे एक चीज़ काफी अजीब सी लगी, मैंने काफी सारे अलग से वीडियो देखें, कि मैं नहीं चाहता था कि आपको कि किसी भी तरके का लैपटाप बता दूं, जो फिर value for money ना हो, या फिर बाद में आपको लगे कि यार मैं वो गलत solution दे दिया, तो मैंने काफी जगे सर्च कर रहा और मुझे देखके बड़ा दुख हुआ, कि कुछ लोगों ने सिरफ खाना पूरती के नाम पर 20-25 दार के laptop में, जो है, Celeron जै या फिर 11 इंच का, 11 इंच के laptop, मैं laptop बोलू हूँ, 11 इंच की screen वाले को, चले छोड़ दीजे, बात को लंबा जाने की जुरूत नहीं है, लेकिन एक चीज़ आप समझ जीगा कि अगर आप एक student है, तो आप professionally भी उसको use करना चाहेंगे, because you want to upgrade your life also, so, और laptop को ऐसे चीज़ द ना दोस्तों कि आपने आज खरीदा, call change कर देंगे, या आप जब खरीते हैं, तो थोड़ा सा long term के लिए सोचते होंगे, इसलिए खरीते होंगे, sorry, तो मैंने काफी ध्यान रखा है इस चीज़ का, कि अगर आपने आज laptop खरीदा, तो उसको upgrade भी किया जा सके, और उसको अच